नमस्कार, मैं हूँ शेखर। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
मंगलवार 23 अगस्त 2022, शुभ विक्रम संवत दो हज़ार उन्नासी, संवत्सर का नाम नल, शाके संवत 1944, हिजरी संवत 1444, मुस्लिम मास मुहर्रम 24 तारीख, अयन दक्षिणायन, ऋतु वर्षा शरद, मास भाद्रपद।
अब बात करते हैं आज की तिथि की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
शुभ तिथि एकादशी नंदा संज्ञक तिथि प्रातः छह बजकर आठ मिनट तक, तदंतर द्वादशी भद्रा संज्ञक तिथि प्रारंभ हो जाएगी। आज एकादशी की वृद्धि हुई है। एकादशी तिथि में समस्त शुभ व मांगलिक कार्य, विवाह, जनेऊ, देवोत्सव, गृह आरंभ, प्रवेश, यात्रा आदि शुभ होती है। द्वादशी तिथि में सभी चर स्थित कार्य, विवाह व अन्य मांगलिक कार्य प्रशस्त हैं।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर होगा।
नक्षत्र आर्द्र तीक्ष्ण व ऊर्ध्वमुख संज्ञक नक्षत्र प्रातः दस बजकर चवालीस मिनट तक, तदुपरांत पुनर्वसु चर और तीर्ण मुख संज्ञक नक्षत्र है। आर्द्रा नक्षत्र में तीक्ष्ण संज्ञक कार्य, पुनर्वसु नक्षत्र में शांति, पुष्टता, यात्रा, अलंकार व विद्या आदि कार्य शुभ कहे गए हैं।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की, साथ ही हम आपको बताएँगे आज का विशिष्ट योग।
योग सिद्धि नामक नैसर्गिक शुभ योग रात्रि बारह बजकर सैंतीस मिनट तक, तदुपरांत व्यतिपात नामक बाधा कारक अशुभ योग है, जो समस्त शुभ कार्यों में सर्वथा त्याज्य है। विशिष्ट योग यमघट नामक अशुभ योग सूर्योदय से प्रातः दस बजकर चवालीस मिनट तक तथा त्रिपुष्कर नामक शुभाशुभ योग प्रातः दस बजकर चवालीस मिनट से अगले दिन सूर्योदय तक है। करण बालव नामकरण प्रातः छह बजकर आठ मिनट तक, तदंतर कौलव व तेतिलादि करण रहेंगे।
दोस्तों अब बारी है आप जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन।
व्रत उत्सव आज प्रातः आठ बजकर छियालीस मिनट पर सूर्य सायन कन्या में प्रवेश, शरद ऋतु प्रारंभ, अजा एकादशी व्रत वैष्णवों का उन्मीलिनी महाद्वादशी व्रत तथा राष्ट्रीय भाद्रपद प्रारंभ।
अब आपको बताते हैं आज चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा होगा।
चंद्रमा चंद्रमा संपूर्ण दिवारात्रि मिथुन राशि में है। दिशाशूल मंगलवार को उत्तर दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र की स्थिति के अनुसार आज पश्चिम दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहु काल अपराह्न तीन बजे से शाम साढ़े चार बजे तक राहु काल वेला में शुभ कार्य आरंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं आज के शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम रहेगा।
शुभ मुहूर्त उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज हल प्रवहण का यथा आवश्यक पुनर्वसु नक्षत्र में शुभ मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौघड़िए आज प्रातः नौ बजकर अठारह मिनट से दोपहर बाद दो बजकर पाँच मिनट तक क्रमशः चर लाभ व अमृत तथा अपराह्न तीन बजकर इकतालीस मिनट से शाम पाँच बजकर सत्रह मिनट तक शुभ के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं एवं दोपहर बारह बजकर चार मिनट से दोपहर बारह बजकर पचपन मिनट तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्य आरंभ के लिए अत्युत्तम है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम छ, के, को, है आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि मिथुन है। मिथुन राशि के स्वामी बुध है। इनका जन्म रजत पात से है। सामान्यतः ये जातक बुद्धिमान, विद्वान, शीतल स्वभाव, बहुमित्रों वाले, काव्य प्रेमी, माता पिता व गुरुजनों के भक्त, परोपकारी और अपने कार्यों में प्रसिद्धि पाने वाले होते हैं। इनका भाग्योदय लगभग 24 से 25 वर्ष की आयु तक हो जाता है। मिथुन राशि वाले जातकों के कार्य में आ रही समस्त बाधाएं दूर होकर कार्य विस्तार के साथ धन लाभ भी होगा, कीर्ति में वृद्धि होगी।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िए और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन ये भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम हमेशा आपसे कहते हैं कि ये ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आपका आज का दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।